अविए सर्enty सर्कार आपकी है ना वहां पर यह जिम्मेदारी मंता बेनरजी जी की खुद की बनती है ना उनकी सरकार की जिम्मेदारी बनती है पहले तो जो घटना घटी उसको रोकने में आप पूरी तरीके से नाकाम्याब रहें आपकी सरकार आपका साशन आपका प्रसाशन पूरी तरीके से नाकाम्याब रहा आपके रहते हुए एक महिला मुख्यमंत्री के रहते हुए इस तरीके की घृनत घटना को वहाँ पे अंजाम दिया गया उसके बाद सबूतों को मिटाने की सोच के साथ आधी रात के बाद जिस तरीके से हजारों की संह्हामें असमाज एक तथव वहाँ पर घुसे जिस तरीके से उन्होंने तोड़ वोड़ वहाँ पर करने का काम किया यह अपने में दर्शाता है कि कोई तो है जो किसी को बचाना चाहता और यह जिम्मेदारी राज्य सरकार उनके प्रसाशन की भी बनती है पूरी तरीके से कि एविडेंस के साथ किसी तरीके का कोई छेड़ चार नहीं हो ऐसे में दूसरे के उपर आरोप प्रत्यारोप लगाने की बजाए पश्यम बंगाल की मुख्य मंत्री इस बात को सुनिश्चित करें कि CBI जाच में किसी तरीके का कोई विग्न, कोई बाधा नहीं हो किसी तरीके से भी एविडेंस के साथ कोई भी टेंपरिंग नहीं हो प्रात्मिक्ता, मुख्य मंत्री जी की ये होनी चाहिए ना की आरोप प्रत्यारोप लगाने की पीड़ित परिवार को इस वक्त नयाय चाहिए जिसके लिए CBI पूरी मुस्तेदी से वहाँ पर लगा हुआ है पर अगर स्तान्य प्रसाशन का वहाँ पर सपोर्ट नहीं मिलेगा और उनके संरक्षन में अगर इस तरीके से एविडेंस के साथ छेड़ चार होगी तो ये कहीं न कहीं पीड़ित परिवार को नयाय दिलाने की सोच के विरुज जाएगा भई आक्रोश है और ये आक्रोश हर वेक्ती के मन में और ये घटना सिफेक बंगाल की ही नहीं है इससे आक्रोशिद देश का हर एक वेक्ती है खास तोड़ पर महिला है खास तोड़ पर युवा है आज भी भई एक किसी सदी में भी अगर इस तरीके की ग्रिनिट घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है कल मेरे प्रधान मंत्री जी ने भी स्वतंद्रता दिबस में अपने संबोधन के दौरान इस बात को कहा है कि समाज को भी इस कर्तववे को समझने की जरूरत है आज किस मांसिक्ता का हम लोग शिकार हो रहे है कि इस तरीके की घटनाओं को अंजाम दिया जा रहा है दोशी को सक से सक कारवाई को सक से सक सजा मिले